तो आज के हमारी इस ओर्लाइन क्लास में हम बात करने जा रहे हैं Advanced Excel Custom Formatting के बारे में Custom Formatting आपके MIS Report Automation के लिए काफी important होता है कई सरे जगों पे रिपोर्ट में यह हमें काफी useful होता है तो Custom Formatting में हम आपके साथ discuss करेंगे किस तरीके से हम अपने इसाथ से नंबर को change कर सकते हैं तो चलिए मैं अपनी स्थीन आपको देखा हूँ तो जब सकते हम उस आर्टिकल की बात करते हैं जो आर्टिकल हमने आपको कल पढ़ने के लिए था हमने आपको Custom Formatting की आर्टिकल कल पढ़नी प्ले दिया था उसी आर्टिकल को हम reference में लिए थे हैं ताकि आपको भी अच्छे तरीके से समझने आए और साथ में हम Excel फाइल भी ले ले थे हैं जैसे कि हमने last class में बताया था आपको कि होश एफ़ हम box को दिंग को जम पूश नंबर को लिखें तो वह नंबर मेरे हिसाफ पर फार्मेंट हे फाइए तो यहां पर जैसे कि हमने आप्सी कल बताया था चेक नंबर का, अभाएल लंबर का कि कि तो अगन की बाक करते हैं जैं है कि अनले दिया है तो ऍयसें कि यह है तो क्या करना है इसको स्लेक्ट करना है और फॉर्मेट पर जाना है यहां कस्टम पर जाना है और यहां हम देंगे वान तू थ्री पॉर फाइज सिक्स टाइम जीरो जो सिक्स टाइम जीरो हमने डाला यह आपका नमबर कनवर्ट हो गया है अब यहां के एक कीज गौर किजिएगा जिसे कि हमने कल बताया था कि कोई भी फॉर्मेटिंग जस्ट आपका वीग्यूबल चेंज करता है ओरिजिनल अगर आप एक करना चाहते हैं कहीं में अनटाइब कर दिया सिंगल कोड जिरो-जिरो-जिरो-टू-वन-फाइट इस दोनों आपस में इक्वल नहीं है अगर इसको यहां लगाएं यह तो दोनों आपस में ब्रावर नहीं हो रहा है क्यों कुछ दोनों एक जैसा दिख रहा है ना सर्थ क्यों कि एक नंबर और एक टेक्स्ट है क्योंकि एक टू-वन-फाइब है और यह आपका जिरो-जिरो-टू-वन-फाइब अब मान लिजे कि आपको जरूरत पर गया आपको अगर मान लिजे जरूरत पर गया कि दोनों एक जैसा हो जैसे कि बैंक के रिकर इसलेशन होती है या बहुत सारे ऐसे जगों पर हमें इसकी जरूरत पर जाती है तो दोनों एक जैसा हो उस केस में हम यहाँ टेक्स फॉर्मूला अपनाते हैं टेक्स और फिर हम इसको सेलेक्स करते हैं और यहाँ पर जो कोड हमने कस्तम पार्मेटिंग में डाली है तेन कोड हम यहाँ ना लेए वन तू त्री पॉर पाइट सिक्स और इसको क्लोज करते हैं अब देखेंगे दोनों वीजिवल भी एक जैसा है और ओरिजिनल भी एक जैसा है तो यहाँ पर एक चीज़ आपको सीखने को मिल लहीं है वो क्या सीखने को मिल लहा है कि अगर आपके पास कुछ एसा डेटा है जो कस्तम फार्मेटिंग अपलाई करते हो लेकिन आप चाहते हैं कि ओरिजिनल में कस्तम फार्मेटिंग जो वैलू है ओ देखेंगे इसकी जरूरत आपको बहुत सरे जगों पर होगा तो इसको रिमेंबर रखेगा क्लियर है कि कमझना आ गया होगा आपको उसके बाद एक और एक्जाम्पल बताया था जिसके हमने आपसे बात भी की थी कि plus nine one हम यहां को माले जरे mobile लंबर डालते हैं तो plus nine one डालते हैं तो plus nine one accept नहीं करता हे हमने करें दिसकर्स किया था कि plus प्शोना टाइक होता है तो हमने बात किते कि हम custom formatting में जाएंगे और यहां पे हम plus nine one और यहां अपना one two three four five six seven eight nine ten तेन टाइम जिरो डाला, तेन टाइम जिरो डाला क्योंकि मुवाइल नमबर हमारा दस विजित का होता है, अब यहां हम प्लास ना ना लगागे, सीज़े नमबर लिखेंगे, तो प्लास ना ना अर्टमेंटिक लग जाएगा, बट इसमें एक और प्रॉल्लम है, चुकि कल हम नमबर है, तो उस केस में हम आपको चला देंगे कि जीरो के जगा से हैच किजिए, उससे क्या होगा, कि आप अगर नमबर यहां डालते हैं, तो ठीक है, अगर कम डालते हैं, तो कम ही आएगा, जो डालोगे वही होगा, अपना कुछ अफ़र्ट नहीं लगाएगाएगाए समझगे हैं, जैसे कि मांग जी क्यरेट कार्ड नमबर है, बता है न, करेट नमबर है, तो आपकी जो बैंके स्टेटिमेन आती हैं, कुछ यह आती है, तो कार्ड नमबर लिखा हुआ होआ नहीं होता है, याथ ही, 4569, और सी, 123,4 123, 4, 123,4, और सी, यहां पे नमबर लिखें, तो मैं जाता कि मैं आज बिजिट लिगू, फॉसका फोर, लाज का फोर लिगू, लेकि बीज में एक्स एक्स है, एक खुज से लग जाए तो यहां तो जी कस्तम में जाएंगे और यहां हम यह हुआ? वान, टू, टू, ट्री, फोर और कौन हो यहा है? पर्मूट करने प्लीज पराम किजिए और इन्वर्टिट कॉमा में वान, टू, ट्री, फोर फिर पेस दिए वान, टू, ट्री, फोर उसके बाद फिर यहां पे आप वान, टू, ट्री, फोर फोर टाइम हमने लिगा डाल दिया एक्स हैस डाल दिया अब यहां पे हम नुबर डाले हूँ एक्समिल मुझे फंप्रिट कर लोगी है वो लिए क्या कोश्चे में आपका सर, एक्चली मतलब जीरो और यह हैश में फिर इक रिकत है? बताता हूँ मुझे पता है कि यह कोश्चन आप पूचेंगे इसलिए मैं आपको इसके बाद बताने वरा था अब यहां पर दिकत आती है कि कैसे आइंटिफाई करें कहाँ पे जीरो डालना है और कहाँ पे हैट डालना है ओके? तो अगर मान दिजे इसमें पर साथ के मुझे यहां पर मुने 1500 लिखा हुआ है बत मुझे चाहिए MRT यहां पर MRT फिर इस वहाँ रहा है आइंटिफिटीन हुआ है तो अगर मैं मैंनुवली टेक्स की तरह लिख दूँगा तो इसमें किसी भी तरह काैलिकूलेशन नहीं कर पाएगा सुक्या? किसी भी तरह काैलिकूलेशन मुझे नहीं हो पाएगा क्या करेंगा? तो इसके लिए हम क्या करेंगे? कि हमने इस पर MRT गा तो किसी भी नमबर के आगे Prefix और e Baron आपका इंवर्टेड कॉमा में डाल दिया MRP, अगर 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 मैं कुछ नहीं डालता हूँ, तो सिर्क यहाँ MRP लिखेगा। अगर आपके अगर पीछे हैस तो लगाना पड़ेगा, या जीरो लगाना पड़ेगा। तो पहले MRP आगे हैं, क्योंकि हमने जीरो पो बाग में दिया है, या हैस हम दे दिया आपको, तो हैस को हमने बाग में दिया, इसलिए MRP पहले आ रहा है। अगर मुझे अगर मारती हमारा बाद में लगेगा तो जीरो है आपको लगाना ही पड़ेगा आपका नमबर को शूब करने के लिए इस दिखाए बात आती है कहां पर zero कहां पर हैट लगा है तो जैसे कि मैंने यहां पर क्या लगा रखा है राइक जीरो लगा लखा है तो इसके कोई फर्क नहीं पड़ेगा जिसे में five लिखा तो यहां पर zero five आ लिए इसे तो हैं ।म धिनी में बगए tota गुरी है। ना जो और अज़ेंख मेंआ उपारेंख प्रफ्जिक और पर कम होती हुआ 202 तो नहीं अजया नहीं हुआ है निया ay दूस्तरा हमें जैसा टाइस है और इसा ही इक हम आपको बता से हमें यहां प्रूपी रुपीज हों है अका तो मैंने यहां पर कैसो डाला देखे दौक चे अमने यहां पर और यहां पर दिया है जीरो है और यहां पर हमने भिया रुपीज जो जिरो पैस अब मैं इसको ओके करता हूँ यहां देखिए 50 रुपीज 36 पैसा अब इसमें आप बुदेगे कि मैंने एक जिरो और एक हैस क्यों दिया तो ऐसा इसली दिया क्योंकि अगर मैं जिरो जिरो दाल देता यहां मैं सिर्फ जिरो जिरो ना लिता हूँ तो क्या होगा को फ़र्ट नी बढ़ा फ़र्ट कप परेगा जमने यहां लिखिए 5 रुपीर 36 पैसा अगर सिर्फ मैं 70 पैसा लिख दिया तो देखिए यहां पर 0 जिरो आजाएगा तो अगर मैं यहां पी 0 जाल देता है हमने डबल है कि कि rights करता रुसि पैससर ओज लग रहा है तो हमने जिरो के बाद एक हैस लगा दिया, दूसरा हमने यहां पे dot 00 क्यों दिया, dot 00 के लिए, तो decimal हमेशा आप 00 दीजिएगा, बढ़ना अगर आप 60 पैजा लिखेंगे, तो 6 दिखेगा, अगर यहां पे हैस दिखेंगे हैं, तो आप. तो आप लोगों को जिरो और हैस का फंडा चमंगना आगया, आपको हैसर, अब इसमें अगला मा आता है, जिसे कि अगर मान लेजिए, मैं 15,000 लिखता हूँ, तो इसको मैं चाहता हूँ 15 हो जाए, मतरकि मैं अमांड को 1000 में कनवर्ट करना चाहता हूँ, इसका यूज हम लोगों देश्वोर्ट के चार्ट लोगर में करते हैं, तो यहां पे हमने दिया, हैस, कॉमा, अगर मैं तीन बार हैस कर दूँ तो 1000 लगा देगा, लेकिन मैं सिप हैच और कॉमा दे दूँ, तो इस क्या हो जाएगा, अगर मैं इसमें प्लस करता हूँ, तो इस आपको दिखेगा 16, अब इसके आगे पीके जो होता है, के 15 के इस तरह के जो होता है, उस तरह के चीजा आप यहां लगा सकते हैं, आ गया, लगिन इन्वर्ट कॉमा में ह अब इसमांट को मैं ले लिया, अब इसमें एक और भी है, कि मैं इसमें 0.00 और यहां कर दिया डबल कॉमा, तो यह हो जाता है, अमांट इन मिलियन, 2.54 मिलियन अब इसको देखे, तो इकाइं, दहाइं, सैंक्रा, हजार, दस जार, लाग, दस लाग, दस लाग, तो तो तू मिलियन ए यह उसमें चलता है, तेन मिलियन, तो यहां पे आपका 2.54 मिलियन हो गया, अब इसी तरह से अगर हम बात करते हैं, देट की, तो देट का भी यूज होता है, अपना सिस्टम देट मुझे लिखना है, तो आप यहां पहले देखे, कि आपका सिस्टम का देट का फॉर्मट क्या है, तो कुछ कंप्यूटर होता है MMDDYY, कुछ होता है DDMYY, यह क्या है MMDDY, नहीं है MMDDY, नहीं है Month, Day and Year है, तो आज का देट मुझे लिखना होगा, तो month लिखे फिर 19 चरना होगा, तो आपका उनीस अगर्ष आगया, आगया सर, उनीस अगर्ष आगया, अब मुझे इसके अपनी इजाब से देट चाहिए, तो आपके बास देट में और भी बहुत साथ फॉर्मेट्स हैं, अगर आप इसके अलाबा भी आपको खुद का फॉर्मेट्ट डिजाइंग करना है, तो इसमें होता है MDY, मतलब कि M महीना के लिए, D देट के लिए, Y, Year के लिए, अब इसको अपनी हिसाब से कोजी फॉर्मेट्स में लिखते हो, तो इसके मैंने आपको खुद के लिखा, तो यह आपको 012 के फॉर्मेट्स में यहां दिखेगा, यहां देखी, यहां पर इनिजल्स आपको लिए दिखेगा, यहां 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 दिखे अब इसको अपनी हिसाब से जैसा मर्जी करना चाहों जो सेबरेटर लगाना चाहों जैसा सिक्वेंस करना चाहों उस तरह से कर सकते हो कि ओके कि तो ताइम समझना आगे आप लोगो को पाहने को पॉलम देशने को पॉलम तो नहीं है न अब टाइम की बात करते हैं तो टाइम को भी तेम सिम्पल सेमीकॉलर्ण से लिखते हैं और यहां पर हमारे पास एक होता है आउगर एम होता है मिनाट और एस होता है स्टकेंद के लिए आप यहां प्याले करें या बाद में करें इससे कोई फॉलम नहीं है ठीक है आगे आप लेकिन मुझे अमाउंड को कनवर्ड करना है मैं गलत बोल गया आपी आउंगागा है तो जीसे के मालीचे कि 54 गर्डे 20 सकेंड ना हो थे हमने काम किया तो तो इसमें कितना और आम है तो बहुत अले हो अदेब को निकालते हैं अप्र मॉल्डिप्लाई करते हैं अगर आपको विज्वल चाहिए सिस आपसे देखना जाते हैं तो यहां पे आप स्क्वाइर ब्राइकेट में M को राल दिजी आपको यहां पे दिख जाएगा लेकिन वही बात है मुझे एक्शुल में चाहिए ताकि मैं उसके काल्कुलेशन कर सकूँ तो उसकेस में क्या करेंगे उसकेस में होगा टैक्स फॉमुला टैक्स और यहां स्क्वाइर ब्राइकेट में हम M को रालेंगे उभी इनवर्ड़ कोमा के अंदर अब देखिए 332 हो गया आप इसकी सावर जो करना चाहिए कर सकते है अगर M के जबर S कर दूँगा तो second हो अब बाहर होती है advanced custom formatting लेकि advanced custom formatting आप आज ना पढ़ें जैसे कि मैंने आपको बताया कि custom formatting बहुत important topic है यह आपको आगे चलके VVA में भी आपको यह करेगा support करेगा VVA में इसका यूज होगा VVA किसी भी number formatting में आप जो है कस्तम का यूज करते है और नॉर्मल रिपोर्ट में इसका काफी यूज होता है तो इसको प्रैक्टिस करके से पढ़ें तो अभी आप क्या करें मुझे तकीवन 20 इक्जामपल देजें तो 20 इक्जामपल देजें custom formatting की तो इक्जामपल ऐसा होना चाहिए जिसको मैंने करें की द景िस्टा हो जैवने से क्रियत आप फॉर्मिया करें की दूज है जक्ने सोविं ऑन है क्या कि तो注 deer है यूज हो प्नाफ ओ